Hi everyone, welcome to my channel one one angel में आपका बहुत बहुत नमस्कार है गाइस। यहाँ पर आज जातक की हथेली में टूटी फूटी या टूटी कटी हुई रेखा है, जीवन रेखा, तो उसका क्या फल जातक को मिलता है गाइस। यहाँ पर अगर जैसे चित्र में देख रहे हैं, ऐसी रेखा आपके जीवन और मस्तिष्क रेखा के ऊपर बनी हुई है तो इसका मतलब ये है कि आप सही निर्णय नहीं ले पाते हैं, आप कंफ्यूज रहते हैं। कोई भी काम करते हैं तो उसमें आपको कंफ्यूजन रहता है, आप इधर का भी नहीं सोच पाते हैं, उधर का भी नहीं सोच पाते हैं, यानी आप अधर में लटके हुए होते हैं। आपका निर्णय जो होता है वो एक तरफ नहीं होता है, बल्कि दो चीज़ों की तरफ होता है गाइज़। यहाँ पर ये रेखा जो है बहुत अच्छी नहीं मानी जाती है गाइज़। अगर ऐसी रेखा आपके हथेली में है तो आप दुविधा वाले स्टक पर्सन हैं, आप अपना काम जल्दी से नहीं कर पाते हैं, यानी अहजह में लगे रहते हैं, मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है, यानी निर्णय लेने में आप असमर्थ होते हैं। आपको सक्सेस भी इसी कारण, निर्णय न लेने के कारण थोड़ी देरी से मिलती है। सफलता जो है वो आपको बहुत धीरे धीरे मिलती है, अचानक नहीं मिलती है गाइज यहाँ पर। और साथ ही साथ यहाँ पे ये भी बताया जा रहा है कि ऐसी रेखा आपके हथेली में है तो आपको थोड़ा सा जीवन में कुछ समय के लिए आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, यानी आपके जॉब से संबंधित, आपके व्यवसाय से संबंधित चीज़ों को लेकर आर्थिक तकलीफें आपको आ सकती हैं। यहाँ पर यह भी बताया जा रहा है गाइस कि यदि रेखा अन्य छोटी-छोटी रेखाओं से कटी या टूटी होती हैं तो ये अच्छा नहीं माना जाता है। ये लेकिन ये बात है कि आपकी आयु रेखा जितनी लंबी होगी उतना आपका जीवन लंबा होगा गाइस यहाँ पर। और ये भी बताया जा रहा है कि यदि किसी व्यक्ति के हाथ में ये रेखा अगर अलग-अलग टुकड़ों में बट जाती है या कट जाती है तो ऐसे लोगों का हेल्थ भी बहुत ख़राब रहता है। स्वास्थ्य की दृष्टि से इनको निरोग नहीं रह पाते हैं, स्वास्थ्य भी इनका ख़राब रहता है और इनको थोड़ी बहुत बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन अगर आपका हाथ कोमल है, हाथ मुलायम है तो ये परेशानियाँ कम आती हैं और जो ये रेखा दोष है, जीवन रेखा दोष है, वो व्यक्ति के जीवन से चला जाता है। मतलब उतनी आपकी हेल्थ नहीं खराब होगी, उतनी तकलीफ़ें नहीं आएंगी जितने कि आपका हाथ कठोर रहेगा। अगर कोमल है तो तकलीफ़ें कम आएंगी।
ऐसा विशेषतः गाइज आपके जीवन रेखा को देखकर ये लगता है कि अगर आपके जीवन में ये कोई तकलीफ़ है, ऐसी रेखा है, अगर ये रेखा दोनों हाथों में टूटी और कटी हुई दिखाई देती है तो ये बड़े अस्वस्थ होने की सूचना देती है। अगर एक हाथ में है, दाएं या बाएं में, तो आप उस बीमारी से स्वस्थ हो जाएंगे, निरोग हो जाएंगे। लेकिन अगर ये रेखा दोनों दाएं और बाएं हाथ दोनों में है तो ये गंभीर रोग की जो लक्षण होते हैं वो दिखाई देते हैं और आपको थोड़ा सा कष्ट का सामना करना पड़ सकता है गाइज ऐसे चीज़ रेखा में। लेकिन ये भी बात है, अगर आपका जो जीवन रेखा है अगर वो बहुत लंबी है गाइज तो बहुत बहुत ज़्यादा आपको सफलता मिलेगी लाइफ में, यानी आपका लाइफ जो है ज़्यादा रहेगा और ज़्यादा दिन तक आप जीवित रहेंगे। लेकिन यह थोड़ा हेल्थ संबंधित आपको परेशानियां झेलनी पड़ सकती हैं। यहाँ पर ये भी दिया गया है गाइज कि अगर आपका रेखा जो मस्तिष्क रेखा है और जीवन रेखा में थोड़ा सा अगर अंतर आता है, थोड़ा सा गैप आ जाता है, तो यहाँ पे आपके जीवन साथी से और आपका भी विचार जो है अलग हो जाता है गाइज यहाँ पर। यानी आपकी जो विचार करने की, सोचने समझने की शक्ति है थोड़ी अलग होगी, थोड़ी लोगों से भिन्न होगी और अपने विचारों के अनुसार आप काम करेंगे और अपने जो लाइफ स्टाइल है अपने तरीके से जिएंगे गाइज यहाँ पर। और साथ ही साथ आप एकदम स्वतंत्र विचारों वाले इंसान होंगे यहाँ पर, जो चाहेंगे वही कहेंगे। यहाँ मन मौजी इंसान कहा जा सकता है गाइज, आपको जो मन में आएगा वही करेंगे यहाँ पर। और साथ ही साथ आपके लिए ये भी बताया जा रहा है कि अगर जीवन रेखा आपकी लंबी है तो आपका लॉन्ग लाइफ आप जीवित रहेंगे, आपकी आयु अच्छी रहेगी गाइज यहाँ पर। साथ ही साथ आपके लिए ये भी बताया जा रहा है कि आपकी रेखा अगर थोड़ी सी भी टूटी फूटी है तो उसको आप ठीक करने के लिए, ठीक उसका उपाय करने के लिए गाइज आप भगवान शिव की आराधना कर सकते हैं। यहाँ पे रेमेडीज़ बताई जा रही है आपके लिए कि अगर ऐसी टूटी फूटी थोड़ी बहुत रेखाएं हैं तो आप महामृत्युंजय का जाप भी कर सकते हैं। आप ओम नमः शिवाय का भी जाप करते हैं। अगर आप शंकर भगवान जी की आराधना करते हैं, दिल से आराधना करते हैं और महामृत्युंजय का जाप करते हैं तो ये जो कष्ट रहेगा, जो आने वाला कष्ट रहेगा वो टल जाएगा और आपका हेल्थ भी अच्छा होगा, आपका स्वास्थ्य भी अच्छा होगा। साथ ही साथ आपका जो सोचने समझने की शक्ति होगी, निर्णय लेने की शक्ति होगी, वो सही दिशा में जाएगी, सही रूप में जाएगी। यहाँ पर ये दिया जा रहा है गाइज रेमेडीज़ के तौर पर। आप इसको मानकर, सोच समझकर, अगर आपके हाथ में ये रेखा है तो आप आज से ही भोलेनाथ का, शिव की उपासना करना शुरू कर दें, मंत्रों का जाप करना शुरू कर दें, ताकि आपके ऊपर जो भी कठिनाइयाँ आएँ वो हट जाएं, टल जाएं और आप एक स्वस्थ, निरोग और एक पावरफुल इंसान के रूप में बाहर आएं और आप में जो भी तकलीफ़ें आ रही थी, कष्ट आ रहा था, परेशानियां आने वाली हैं, वो शीघ्र दूर हो जाएंगी गाइज़। ये बात आप मान कर देखिए, कर कर देखिए। ये जो मैंने रेमेडीज़ बनाए बताई है वो बहुत ही सटीक है, क्योंकि भगवान शिव जो हैं बहुत जल्दी शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। आप उनके मंत्रों का जाप करते हैं, लेकिन ये पूजा गाइस एकदम दिल से करनी है, एकदम मन से करना है। आपको मानसिक पूजा करनी है, जिससे आपको बहुत बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, लाभ मिलेगा। ऐसा करके आप देखिए गाइस। अगर आपको हस्तरेखा दिखाना है या टैरो रीडिंग करानी है तो आप मेरे टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है गाइज, आप वहां से ले सकते हैं। और इसी तरह आप हंसते रहिए, स्वस्थ रहिए, निरोग रहिए और मुस्कुराते रहिए गाइज। Thank you everyone.